त्रिपुरा की राजनीति जिस राज परिवार और जिस राजमहल के चारों ओर इस समय घूम रही है, या फिर वो कहूं मैं केंद्र बनी हुई है, मैं वहां हूं। उज्जयंता पैलेस, जिसे 1901 में बनाया गया था असम के सबसे खराब भूकंप के बाद, और माणिक्य परिवार की एक सौ किंग प्रद्युत माणिक्य हमारे साथ हैं। इस बार चुनावी मैदान में प्रद्युत साहब, कितना भरोसा है जीत का, और इस बार जनता के बीच में जाकर क्या कह रहे हैं?
देखिए, मेरा पूरा भरोसा है कि जो हमारे लोग हैं, जो हमारी जनता है, वो हमें विश्वास करती है और वो इस बार हमें अपनी बहुमत से, पूरी बहुमत से जिताने की पूरी कोशिश करेगी।
तिपरा मोथा बनाने का पार्टी का मतलब क्या है, पार्टी का संदर्भ क्या है और उसका कारण क्या है और उसका अस्तित्व क्या है?
Tipra Motha more than a party एक मूवमेंट है। हमारे जो लोग जो पहाड़ में रहते हैं, जो गांव में रहते हैं, जो गरीब गरीब इलाके में रहते हैं, उनको उनका संवैधानिक अधिकार देने के लिए। और ये संवैधानिक अधिकार अगर हम, हमें मिलता है तो ये सिर्फ 10, 15 या 25 नेता को एमएलए या मंत्री नहीं बनाएगा या किसी को एमपी नहीं बनाएगा। ये हमारे 14 लाख लोग या 15 लाख लोग जो एडीसी में रहते हैं, जो पिछड़े हुए क्षेत्र में रहते हैं, उनको उनकी इस भूमि की, उनकी आर्थिक कंडीशन, उनकी नौकरी की, उनके पीने के पानी की, मेडिकल एजुकेशन, ये सबको एक कॉन्स्टिट्यूशनल अधिकार देकर ये मूवमेंट आगे बढ़ा था और ये आज भी एक मूवमेंट है और पॉलिटिकल पार्टी कम है।
जब तिपरा मोथा ने इस बार ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल में बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस किया, तो आपको लगता है उसके बाद से राष्ट्रीय दलों ने आपको सीरियसली लेना शुरू किया?
राष्ट्रीय दल तो हमेशा हमारे जनजातियों को इतना सीरियसली नहीं लेते हैं क्योंकि उनको लगता है कि अंत में हम बिक जाएंगे और उनके साथ अलायंस करेंगे। इस बार शायद उन्होंने हमें सीरियसली इतना नहीं लिया क्योंकि इनको यही लगता था कि सब जो पहाड़ में और जो एडीसी में रहते हैं सब लीडर्स बिकाऊ है। लेकिन एक बात मैं आपको बोलना चाहता हूं मनोज्ञ, not every leader can be purchased. आत्मसम्मान भी कुछ होता है, लोगों का विश्वास भी कुछ होता है। और इस बार उनको झटका लगा क्योंकि 50 साल में पहली बार एक आंचलिक पार्टी ने अपने आप को किसी भी सेंट्रल पार्टी के साथ अलाइनमेंट नहीं किया।
ये आप आरोप लगा रहे हैं या आपको खरीदने की कोशिश की गई है, ये बता रहे हैं?
नहीं, मैं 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 आपको ऐतिहासिक सच बता रहा हूं कि 50 साल में ये पहली बार है कि कोई भी आंचलिक पार्टी त्रिपुरा में कोई भी नेशनल पार्टी के संग उन्होंने अलायंस नहीं किया, क्योंकि हर पार्टी आंचलिक पार्टी, इससे पहले टीयूजेएस रहा है, आईपीएफटी रहा है, आईएनपीटी रहा है, उन्होंने एक समय कुछ कहा है और अंत में उन्होंने अलायंस किया है, शीट, सीट शेयरिंग की है। इस बार हमने ये बात नहीं किया क्योंकि हमारा मुद्दा ही सबसे नंबर वन पॉइंट था और दूसरे पॉइंट्स सेकेंडरी थे।
अच्छा, ये बात बड़ी उठती है, बार बार दिल्ली जाते हैं तो क्या सेटिंग करने के लिए जाते हैं, ये क्या है, कौन सी सेटिंग होती है ये?
हाँ, दिल्ली जाके सेटिंग ही होता है। दिल्ली जाने से सेटिंग ही होती है, क्योंकि अगर आप मेन मुद्दे में बात नहीं करेंगे और सीट के बारे में बात करेंगे तो तब मुद्दे का आप उठाते क्यों हैं? बात तो सीट शेयरिंग का नहीं होना चाहिए, बात तो सोल्यूशन का होना चाहिए, लोगों के अधिकार के बारे होना चाहिए। लेकिन हम हमेशा अधिकार के बारे में बात अगरतला में करते हैं, त्रिपुरा में करते हैं, दिल्ली जाकर कुछ और बात करते हैं। इसके लिए मैंने कहा ये संभव नहीं है, मैं इस बार ये कॉम्प्रोमाइज नहीं करूंगा।
जब आप कॉम्प्रोमाइज की बात करते हैं तो क्या हम ये कहें कि आप राज परिवार से हैं, ऐशो आराम की जिंदगी है, लेकिन राजनीति इसलिए कर रहे हैं कि चलो कुछ कर लेते हैं?
अच्छा, ये आपको लगता है?
लोग कहते हैं ऐसा, विपक्ष के दल आपके यहाँ के, यानी कि नहीं, यहाँ पर जो आपके खिलाफ लड़ रहे हैं,
कौन लोग कहते हैं? विपक्ष में तो मैं हूं। अगर मुझे अगर मुझे आराम चाहिए था तो मैं सरकार में बैठता ना। अगर मुझे आराम चाहिए था तो मैं महल में बैठकर आराम की जिंदगी बिताता या सेटिंग कर लेता और दिल्ली राज्यसभा का एमपी बन के जाता, खान मार्केट में घूमता, आपके साथ कॉफी पीता, अनशन बात करते, India हैबिटेट सेंटर में, India इंटरनेशनल सेंटर में। मैंने तो गांव में काम किया है, मैंने तो मेरी मैंने तो जमीन में काम किया है और मैं विपक्ष में ही बैठा रहा। आ, मेरी पूरी जिंदगी मैं विपक्ष में बैठा हूं। मैंने आज तक रूलिंग में मैंने स्टेट गवर्नमेंट में मैं कभी नहीं आया। तो मैं क्यों मैं क्यों ये आरोप को सीरियसली लूं? क्योंकि मैं, मेरा परिवार, मैं रॉयल फैमिली में पैदा हुआ हूं, अर्स्टवाइल रॉयल फैमिली में पैदा हुआ हूं, तो क्या ये मेरा माइनस पॉइंट होना चाहिए? मैंने एप्लीकेशन भेजा था कि मुझे इस परिवार में आपने जन्म करो, मैं पैदा हुआ हूं, ये ये सच्चाई है, लेकिन मेरा जो काम है वो पब्लिक देखता है। बहुत भी राजा महाराजा है ना, आज भी रॉयल फैमिली में बहुत मेरे कजन ब्रदर्स हैं, मेरे अंकल हैं जो राजनीति में है, वो तो पावर में है। ये आरोप उनके खिलाफ क्यों नहीं लगता? क्योंकि वो सेंटर में, वो गवर्नमेंट के साथ है इसके लिए। और मैं ऑपोजिशन में हूँ, अपने गरीब ट्राइबल के लिए फाइट कर रहा हूँ, गांव में फाइट कर रहा हूँ, तो वो फैशनेबल नहीं है। यहाँ में मैं फैशन शोज नहीं करता हूँ, थोड़ा सा कल्चरल इवनिंग्स नहीं करता हूँ, पेज थ्री पार्टीज नहीं फेंकता हूँ, तो इसके लिए मैं फैशनेबल नहीं हूँ, मैं सर्किट में नहीं हूँ। ये सर्किट कौन बनाता है भाई? ये कौन बनाता है ये सर्किट?
ये आपको लगता है कि क्योंकि आप एक तेज जोरदार आवाज हैं इस समय बीजेपी के खिलाफ, इसलिए मलाइन करने की कोशिश?
मैं मैं ऐसा ही मैं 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 ऐसे ही इंसान हूँ। मेरी शिक्षा शिलोंग में हुई, नॉर्थ ईस्ट में हुई। मैं विदेश नहीं गया, मैं डून स्कूल नहीं गया, अजमेर मेरे फादर अजमेर गए थे। मैं मेरी पूरी शिक्षा नॉर्थ ईस्ट में हुई। मेरे सब दोस्त जो हैं कोई भी राज परिवार से नहीं है, सब कोई ऑफिस में काम करते हैं, कोई कोई लॉयर है, कोई एक्टिविस्ट था। हम हमारा शिक्षा, हमारा पढ़ाई, हमारा दोस्त, उठना बैठना आम जनता के साथ हुआ पूरी जिंदगी। तो आज मैं क्यों अपने आप को बदलूं? क्योंकि मैं महल में रहता हूं।
मेरे साथ कौन था जब हम, हमने शुरुआत की ये आंदोलन? मेरे परिवार से कोई था? कोई नहीं था, मैं अकेला था। आज जब जीत गया हूं तो सब जुड़ना चाहते हैं, सब कहना चाहते हैं कि अरे राजा और उसके महल, लेकिन मेरे साथ कोई नहीं था। एक समय कौन था? मैं अकेला था।
लोग राजा को देख के आते हैं, महल को देख के आते हैं कि जीत को देख के आते हैं?
लोग यही महल 100 साल से ऊपर में था यहाँ में। मैं कोई कल का पैदा तो हुआ नहीं हूं, तो आज क्यों आ रहे हैं? महल तो था, राजा तो सो कॉल्ड राजा था, पैसा भी था, क्यों आते हैं? क्योंकि उनको लगता कि ये इंसान अपने लिए फाइट नहीं कर रहा है, अपने कम्युनिटी के लिए फाइट कर रहा है, इसके लिए आते हैं।
जब आप कम्युनिटी की बात करते हैं तो what is the idea of Tripura land? Boundaries क्या होंगी उसकी, लोग क्या होंगे, क्या उसका प्लान है?
Very much within, very much, very much within the dominion of India, very much within the state of Tripura, not exceeding the state of Tripura. And I am asking for political separation. I am also not insisting on geographical separation. I am asking for political separation. Let the government of India or other political parties come and bring a solution.
Solution की जब बात करते हैं तो जनता की समस्या क्या त्रिपुरा में रह के नहीं सलटाई जा सकती कि उसको अलग किया जाएगा?
हाँ, तो कौन कह रहा है त्रिपुरा काला कर रहा है?
जरूरत, जरूरत क्या पड़ती है?
मैंने कहा ना, I said not geographical separation, political administrative separation, complete political and, uh, uh, legislative and enforcement separation, so that tomorrow we can govern ourselves the way we would like to govern ourselves. Whose state was this? Who are the original inhabitants of this land? If they want something so that they can decide their own future, अगर अपना भविष्य को यहाँ के लोग, जो जनजाति लोग कुछ करना चाहते हैं, मैं कह रहा हूं ना, पॉलिटिकल सेपरेशन कीजिए, ज्योग्राफिकल सेपरेशन मत कीजिए। यहाँ के लोग हमारे पहाड़ में आएंगे, पहाड़ के लोग अगरतला में आएंगे। आप पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेटिव सेपरेशन कर दीजिए।
जब आप, अ,
जब जो ऑटोनॉमी का बात करते हैं ना बीजेपी, मोर ऑटोनॉमी, तो यही कर दीजिए।
जब आप राजनीति की बात करते हैं,
हम केंद्र सरकार के नीचे डायरेक्टली आना चाहते हैं, हम डायरेक्टली गवर्नमेंट ऑफ India से बात करना चाहते हैं, हम अगरतला आकर अपनी राजनीति नहीं करना चाहते हैं।
जब आप राजनीति की बात करते हैं और केंद्र सरकार में बात करते हैं तो क्या बात बनती नहीं है कि गृह मंत्री या प्रधानमंत्री चाहते नहीं हैं?
देखिए, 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 किसान आंदोलन, जब किसान ने अपना आंदोलन किया तब प्राइम मिनिस्टर ने कहा शायद हमसे कुछ चूक हुई। हिंदुस्तान में अगर आपको सेंटर को कुछ दिखाना है तो आपको पहले उनको हराना पड़ेगा, तब वो आपकी बात मानेंगे। और हमने ये शुरुआत नहीं की किसी को नीचे दिखाने के, किसी को हराने के लिए, लेकिन अब लगता है कि केंद्र सरकार आपसे तभी बात करेगी जब आप सीरियसली उनको दिखाएंगे कि ये जेन्युइन पब्लिक सेंटिमेंट है जो हमारे गांव में है।
क्या आपके डर से लगातार बीजेपी के सारे बड़े नेता कैंपेन कर रहे हैं? क्योंकि ये माना जा रहा है कि तिपरा मोथा इस समय न सिर्फ राजा बल्कि किंग मेकर और किंग दोनों हैं।
देखिए, कैंपेन तो उनका मिथुन चक्रवर्ती आया, हेमा मालिनी आई, उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता, उनको कुछ आइडिया भी नहीं है त्रिपुरा के बारे, वो आकर डायलॉग बाहर बोल के चले जाएंगे। हाँ, लेकिन जैसे होम मिनिस्टर आए, प्राइम मिनिस्टर आए, तो अच्छा है, आएंगे। उनको अब लगने लगा है कि कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम होगा, इसी के लिए एक छोटा सा व्यक्ति एक नॉर्थ ईस्ट का छोटे से राज्य से बड़े बड़े को चैलेंज कर रहा है। कहीं ना कहीं तो उनको अब गंभीर से सोचना पड़ेगा कि हाँ, ये ये जेन्युइन सेंटिमेंट है, इसी के लिए ये आदमी उठ रहा है। ये उसको आप मत रिहेबिलिटेट कीजिए। मुझे रिहेबिलिटेशन नहीं चाहिए, मुझे अपने लिए कुछ नहीं चाहिए, हमारे लोगों को दे दीजिए, मैं खुश हूँ।
प्रद्युता, मैं समझना चाहती हूँ, ये आपने बोर्ड लगाया है त्रिपुरा is coming, फानिसाई, फाइसिनाई, सारा इसका मतलब, फाइसिनाई का मतलब क्या है?
हाई सिनाई मतलब we are coming, we are coming in Kokborok, in our mother tongue, we are coming, हम आ रहे हैं।
बुबागरा कहते हैं आपको, उसका क्या मतलब है?
हम्म।
जो लोगों से प्यार मिलता है, नाम अलग अलग मिलते हैं, वो क्या है, वो बताइए।
देखिए, ये सब तो लोगों का दिल का वो बात है। हिंदुस्तान में कोई राजा महाराजा नहीं है, लेकिन मुझे अगर कोई प्यार से बुबागरा कहता है तो उनका प्यार है, मैं स्वीकार करता हूँ। लेकिन मैंने अपने आप को कभी भी राजा महाराजा नहीं समझा है। मैंने हमेशा अपने आप को पहले इस देश का नागरिक सोचा है और मैंने हमेशा लगा, मुझे हमेशा लगा है कि हाँ, मेरे ग्रैंडफादर राजा थे, मेरे फादर भी राजा रहे। मैं अपने पूर्वजों के संग नाइंसाफी करूंगा अगर आज मैं ऐशो आराम की जिंदगी बिताकर अपने लोगों को जो गरीब हैं, जो वंचित है, उनका कोई संवैधानिक समाधान नहीं लाऊं।
मैं आपको दो दशकों से देख रही हूँ, ठीक वही रहते हैं आप। वंश बढ़ाने के लिए कभी सोचा है? क्योंकि राजा और राजा के वंशज, क्योंकि आप भी वंशज हैं, तो उसको कैसे देखते हैं?
मेरे पॉलिटिकल पार्टी में मेरे कोई फैमिली मेंबर नहीं है। मैं परिवारवाद नहीं करना चाहता हूँ। इसमें मैं मोदी जी से सहमत हूँ कि politics में या राजनीति में अपने परिवार को लाना नहीं चाहिए सामने। और रहा बात मेरे खुद की परिवार का, इलेक्शन खत्म हो जाए, मुझे ना मुख्यमंत्री बनना है, ना एमपी बनना है या ना एमएलए बनना है। मैं विवाह करके तब आ, आ, अपना वंश को पहले विवाह करूं, उसके बाद सोचता हूं कि अगर जिनसे मैंने विवाह किया उनको वंश बढ़ाना है कि नहीं। ये सिर्फ एक मेल का तो डिसीजन नहीं हो सकता है, पुरुष का डिसीजन तो नहीं हो सकता। उसके बाद देखेंगे।
मैडम को देख रखा है आपने, फाइनल कर रखा है क्या?
देखिए, ये मैं अगर अगर मैंने ये बात आप कैमरा के सामने कहा तो सब कहेंगे कि अरे मैंने मनोज्ञा को ब्रेकिंग न्यूज़ दे दिया, और ये मैं आपको ब्रेकिंग न्यूज़ नहीं देने वाला हूं, क्योंकि अगर मैंने ये ब्रेकिंग न्यूज़ आज आपको दिया तो दस जर्नलिस्ट आकर मुझे बोलेंगे कि ये आपने हमें क्यों नहीं दिया, मनोज्ञा तो पांच साल में एक बार त्रिपुरा आती है और आपने उनको क्यों ब्रेकिंग न्यूज़ दिया।
तो पांच साल में एक बार आती हूँ इसलिए ब्रेकिंग न्यूज नहीं देंगे कि सवाल अच्छे करती हूँ इसलिए नहीं देंगे?
नहीं, इसके लिए भी नहीं देंगे क्योंकि आपने पाँच साल पहले भी ये सवाल मुझसे पूछा था और पाँच साल पहले भी मैंने आपको ब्रेकिंग न्यूज़ नहीं दिया था। मुझे लगा था आप तीन साल बाद फिर से आएंगे तब बात करेंगे, लेकिन आप पाँच साल बाद आए तो मैं खफा हूँ आपसे।
मुलाकात मेरी सिर्फ त्रिपुरा में नहीं हुई है, आपकी बाकी जगह भी हुई है, बाकी शहरों में भी हुई है।
लेकिन सवाल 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 त्रिपुरा में
सवाल का मौका त्रिपुरा में मिलता है, ये बड़ी दिलचस्प, ये आरोप है, ये पूरी तरह से सही नहीं है।
ये आरोप, हाँ, ये आरोप है, ये ये मनोज्ञा जो है ये सिर्फ चुनाव के साम, समय हमें फोन करती है, वरना नहीं करती है।
हाँ, नहीं नहीं, ये ये इसका ये गलत है। मैं अभी पब्लिकली बोल नहीं बोलना, त्रिपुरा हो, कोलकाता हो, मेघालय हो, कोलकाता हो, मेघालय हो, त्रिपुरा हो, सब जगह प्रद्युत को याद रखा जाता है, अलग अलग कारणों से याद रखा जाता है।
क्यों आप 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 भी आप आप पब्लिक फिगर हैं।
लेकिन अभी इस समय चुनाव के लिए सबसे बड़ी चुनौती और आपके लिए, आपके लोगों को क्या संदेश?
मेरा एक ही संदेश है, अपने ऊपर विश्वास रखो। पचहत्तर साल में हमने अपने ऊपर भरोसा नहीं किया, इसी के लिए आज ये हमारी स्थिति है। हमारे लोग बहुत अच्छे हैं, ईमानदार हैं, सीधे हैं, सिंपल हैं। हमारी प्रॉब्लम हमारे नेता हैं और हमारे नेता को मैं एक बात बोलना चाहता हूँ, अहंकार, ईगो, ईर्ष्या और लालच को थोड़े दिन के लिए छोड़ दो। अपने लोगों को पहले कुछ दो, उसके बाद अपने बारे सोचो, क्योंकि आप आज जो पद के लिए भाग रहे हो वो टेम्परेरी है, पोस्ट टेम्परेरी है। अधिकार अगर पूरे कम्युनिटी को आता है वो परमानेंट है। वो सिर्फ आपका नहीं होगा, आपके परिवार का होगा, आपके बच्चे का होगा और आने वाले दिन में पूरे कौम का भी होगा। इसी के लिए उसको उसमें ध्यान दो, ना कि अपने पर्सनल इंटरेस्ट के लिए।
दो शब्द, दो लाइन अपनी भाषा में, कोकबोरो हो या किसी और में, जो आप कहना चाहें अपने अंदाज में, और अगर गुनगुनाना चाहें तो भी।
नहीं गुनगुनाएंगे नहीं, लेकिन मैं एक बात बोल देता हूँ। तिपरासा आइक लोकथोंग, तिपरा दोफा आइक लोकथोंग, एंड दिस टाइम कोकबोरक में मैं बोलना चाहता हूँ, चीनी हा चीनी नाइकल फांग, चीनी हा चीनी शासन 100% अपना बुकुंग बारा का होगा।
बुबागरा का होगा क्योंकि इन्हीं का होगा, जिसका मतलब है कि जीत इन्हीं की होगी। हालांकि दिलचस्प है चुनाव, और इस बार दिलचस्प सिर्फ इसलिए नहीं है क्योंकि धुरी और ध्रुव दोनों ये बने हुए हैं, लेकिन इन सब के बीच में चुनौती ये है कि आखिरकार तिपरा मोथा यानी कि राजा ही राजा बनेंगे कि राजा बनाने वाले बनेंगे। कैमरा पर्सन सूरज पांडे के साथ manogyaloiwal, अगरतला, त्रिपुरा, ABP News.